इस लिक्विड में तमाम तरीके के protein, iron, potassium, magnesium, calcium, carbohydrate और बहुत कुछ है जो आपके plants को नया जीवन देने की क्षमता रखता है। और बिल्कुल फ्री में आप अपने घर में बैठकर इसे बना सकते हैं। बाज़ार से आपको माइक्रो न्यूट्रिएंट्स लाने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो चलिए आज इसको बनाने का तरीका मैं आपके साथ शेयर करती हूँ। यहाँ पर मैंने तीन तरह की दालें ली हैं। चने की दाल है, अरहर की दाल है और साबुत मूंग है। अगर आपके पास साबुत मूंग नहीं है तो मूंग की दाल ले सकते हैं। और यहाँ पर लिए हैं तिल और सरसों। ये पांचों चीज़ें मैंने 10-10 ग्राम की क्वांटिटी में ली है, यानी कि ये पांचों मिलकर हो गए 100 ग्राम। और ये अलग-अलग चीज़ें अलग-अलग माइक्रो न्यूट्रिएंट से भरी हैं। तो हमें एक लिक्विड तैयार करना है जो हमारे plants की हर एक ज़रूरत को पूरा करे। तो बात कर लेते हैं तिल। तिल में हमें इक्यासी परसेंट iron मिलता है। ऐसे तो बहुत सारी चीज़ें इसमें होती हैं। पोटेशियम है इसमें तेरह परसेंट, vitamin बी सिक्स है फोर्टी परसेंट, कैल्शियम है, iron है। इसी तरह सरसों में भी पोटेशियम की मात्रा होती है, कार्बोहाइड्रेट होता है, सबसे ज़्यादा magnesium होता है 92 परसेंट। और दालों के बारे में आप सब बहुत अच्छे तरीके से जानते हैं कि दालों में प्रोटीन की मात्रा बहुत होती है। और चने की दाल हम इस्तेमाल कर रहे हैं, चने में iron होता है, आप सब जानते हैं। तो ये सारी चीज़ें मिलकर हमारे plants के लिए बहुत बेहतरीन लिक्विड का लिक्विड बनाएंगी, जिसका इस्तेमाल हम अपने plants पर करेंगे तो उनकी बहुत सारी ज़रूरतें पूरी होंगी। तो सारी चीज़ों को मैंने मिक्सी में बहुत बारीक पीस लिया है। इस तरह आपको पीस लेना है। और अब चलते हैं आगे के प्रोसेस में। वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा, तभी आपको ये पूरा समझ में आएगा। तो यहाँ पर मैंने देखिए लगभग एक से डेढ़ लीटर ये लिया है मैंने वेस्ट decomposer का घोल। देखिए फ्रेंड्स, अगर आप गार्डनिंग करना चाहते हैं तो आपके पास ये घोल ज़रूर अवेलेबल होना चाहिए और बहुत इजी है इसे बनाना। वेस्ट decomposer को आप ऑनलाइन शॉपिंग कर सकते हैं, बहुत इजीली मिल जाता है। और हंड्रेड लीटर में एक डिब्बी इसकी पड़ती है। हंड्रेड लीटर में वन के जी गुड़ और एक ये वेस्ट decomposer की पूरी बोतल डालनी होती है। ये एक्चुअल में काऊ डंग में पाया जाने वाला सूक्ष्म जीवाणु होता है, जिसे इस तरह से जेल फॉर्म में बदल दिया जाता है। तो ये पूरी डिब्बी सौ लीटर के लिए होती है तो सौ लीटर तो हमें बनाना नहीं होता है। तो अगर दस लीटर बनाना हो तो इस डिब्बी से दसवां हिस्सा ले करके और सौ ग्राम गुड़ डाल करके आप किसी बर्तन में मिक्स करके रख दीजिए और पाँच से छः दिन में आपका ये लिक्विड तैयार हो जाएगा। और इस लिक्विड के बहुत सारे यूज़ है गार्डनिंग में, बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल होता है। आप इसको लिक्विड फर्टिलाइज़र में यूज कर सकते हैं, आप डायरेक्ट इसको प्लांट्स पर यूज कर सकते हैं। तो ये देखिए, मैं हमेशा अपने गार्डन में इसे तैयार ही रखती हूँ। मेरा ये मटका वेस्ट decomposer के घोल से भरा हुआ है। तो आज हम इसी का इस्तेमाल करके माइक्रो न्यूट्रिएंट से भरपूर अपना ये लिक्विड बनाएंगे, ताकि हमारे प्लांट्स को की जितनी भी ज़रूरतें हैं इससे पूरी हों। और अक्सर हम बाज़ार से ख़रीद के लाते हैं, तो आज हम अपने घर में उपलब्ध चीज़ों से ही इसको बना के तैयार करेंगे और यकीन कीजिएगा बहुत बेहतरीन रिजल्ट आपको देखने को मिलेगा। जिस तरह से सी वीड लाते हैं और इस्तेमाल करते हैं, बहुत सारे लिक्विड फॉर्म में आते हैं, बाज़ार में उपलब्ध हैं, तो उनको ना लाकर आज घर में बनाते हैं। तो मैंने देखिए यहाँ पर इस मटके में वेस्ट decomposer का घोल ले लिया है और अपना ये जो मिश्रण तैयार किया था हमने पांच चीज़ों से, अरहर, चना, मूंग, तिल और सरसों, इस पांचों चीज़ों को लगभग जो सौ ग्राम थी हम इसमें डालेंगे वेस्ट decomposer के घोल में और इसको हम लकड़ी से चला करके कपड़े से बांध के छोड़ देंगे लगभग दस दिनों के लिए फर्मेंट होने के लिए। टाइमिंग का ध्यान रखिए, दस दिन लगते हैं इसको बनने में, अच्छे से बनने में। तो हमें दस दिन तक इसको इस तरह से फर्मेंट होने के लिए छोड़ना है। तो मैं इस तरह सारी चीज़ें को मिला करके और कपड़े से इसको ढक करके किसी अपने प्लांट्स के नीचे रख दूंगी, जहाँ पर थोड़ी सी ठंडक बनी रहे। और इसीलिए हमने इस मिट्टी के मटके का उपयोग किया था। जितनी भी चीज़ें हम इस तरह से बनाते हैं तो कोशिश करनी चाहिए कि हमारे पास क्ले पॉट हो, तो वो ज़्यादा बेहतरीन काम करता है। अब इसमें आप तांबे का कोई बर्तन हो या तार हो उसे डाल दीजिए और आयरन के लिए आप दो चार कीले या आयरन लोहे की कोई चीज़ आपके पास टूटी फूटी पड़ी हो उसको भी इसी में डाल दीजिए और ढक करके इस तरह से छाया वाली जगह पर मैं इसको रख के छोड़ देती हूँ और 10 दिन के बाद फिर से हम मिलते हैं और फिर दिखाएँगे कि इसका हमें कैसे इस्तेमाल करना है। तो आज इस घोल को रखे हुए 10 दिन हो गए हैं, तो चलिए दिखाती हूँ कि इसकी क्या पोजीशन है। तो ये देखिए, ये पूरी तरह फर्मेंट हो चुका है और इसमें किसी तरह की बदबू नहीं आ रही है, बल्कि फर्मेंटेशन की एक भीनी भीनी सी महक आ रही है खट्टेपन की। और ये सारी चीज़ें जो हमने घोल में मिला के डाली थी अच्छे से फर्मेंट हो चुकी हैं। अब हमें इसको कपड़े से छान लेना है। पहले अच्छे से मिला लेते हैं और फिर इसको कपड़े से छान लेंगे। और इसका जो तरल हमें मिलेगा लिक्विड, इसको आप बोतल में भर के रख सकते हैं। ये बहुत दिनों तक ख़राब नहीं होता है और वेस्ट decomposer फ्रेंड्स कभी ख़राब नहीं होता है। तो आप इसका जब भी ज़रूरत पड़े इस्तेमाल कर सकते हैं। तो वो बातें हम बाद में करेंगे, पहले इसको छान लेती हूँ। कैसे इस्तेमाल करना है अपने प्लांट्स पर मैं पूरा बताऊंगी, बस आपको वीडियो पर बने रहना है लास्ट तक। देखिए कलर कितना बेहतरीन आ रहा है और इस लिक्विड में आपके प्लांट्स के लिए हर चीज़ मौजूद है जो उसको अपनी अच्छी ग्रोथ के लिए चाहिए होती है। तो ये देखिए, ये कॉपर का जग है मेरे पास, इसी में छान कर मैं इसको रख दूंगी और जब ज़रूरत होगी हर पंद्रह दिन के अंतर में हम मैं इसका इस्तेमाल करूंगी। और बाकी जो बचा हुआ है इसमें, इसमें फिर से वेस्ट decomposer डाल के मैं फिर से इस मटके को इसी तरह ढक के छोड़ूंगी, क्योंकि ये अभी दो से तीन बार इसमें से लिक्विड हमें मिलता रहेगा। तो इसको रखते हैं और अब चलते हैं कैसे इस्तेमाल करना है। तो देखिए इसका रेशियो होता है पाँच परसेंट, यानी कि आपको एक लीटर पानी में पाँच परसेंट ही मिलाना होता है, पाँच एम एल के इतना। लेकिन मैं इससे दस एम एल ले रही हूँ एक लीटर पानी में। इसको आप अपने प्लांट पर फोलिएज स्प्रे कर सकते हैं जब आपके प्लांट पर कलियां बन रही हो, फ्लावरिंग हो रही हो, उस समय हम सभी माइक्रोन्यूट्रिएंट्स को देते हैं। सीवीड का भी स्प्रे करते हैं, लिक्विड फॉर्म में भी अपने गमलों में देते हैं। तो बिल्कुल वही इस्तेमाल आपको यहाँ पर करना है। तो ये देखिए, मैंने एक लीटर पानी में दस एम एल इसको मिलाया है और मैं इसको डायरेक्ट अपने गमलों में इस तरह से दे दूँगी। तो आप दोनों तरीके के इस्तेमाल कर सकते हैं, या तो आप इस्तेमाल कर सकते हैं जब आप लिक्विड फर्टिलाइज़र अपने प्लांट्स को दे रहे हो, उस लिक्विड फर्टिलाइज़र में आप इसको मिला सकते हैं और फिर अपने प्लांट को दे सकते हैं। तो आपके लिक्विड फर्टिलाइज़र की क्षमता को ये बढ़ा देगा और आपके प्लांट्स में मैजिक सा करेगा। और या तो फिर आप इस तरह से अपने प्लांट्स में स्प्रे कर सकते हैं। देखिए मेरे अनार में इस समय कलियाँ आ रही हैं तो मैं इसमें स्प्रे करूँगी। माइक महीने में दो बार पंद्रह पंद्रह दिन के अंतराल में आप इसका स्प्रे अपने प्लांट पर कर सकते हैं। तो जो फ्लावरिंग प्लांट हैं उसमें कलियाँ अच्छे से आएंगी, फ्लावरिंग बहुत अच्छे से करेगा। फ्रूटिंग प्लांट्स है तो फ्रूट अच्छे से बनेंगे, फ्रूट का साइज अच्छा मिलेगा, आपकी कलियाँ झड़ेंगी नहीं, प्लांट बहुत ही ग्रीन और हेल्दी हो जाएगा। क्योंकि ये सारे सूक्ष्म तत्व जो है वो बहुत ज़रूरी होते हैं किसी भी फसल को बढ़ने में, किसी भी प्लांट्स को बढ़ने में, जो इस लिक्विड के ज़रिए हमारे सारे प्लांट को बहुत ईज़िली मिल जाएंगे। तो यहाँ देखिए सेम की बेल है जिसको मैंने पूरी तरह कट कर दिया था, नई ग्रोथ स्टार्ट हुई है, नई कलियाँ बन रही हैं, तो इस पर स्प्रे करेंगे ताकि बहुत जल्दी से इसमें फ्लावर आए और जो फ्रूट बने वो काफ़ी हेल्दी और बड़े साइज़ का बने। तो फ्रेंड्स आप सब भी इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। इसमें कुछ ऐसा नहीं है जो आपके प्लांट्स को नुकसान करेगा, बेनिफिट ही बेनिफिट होंगे, क्योंकि जितनी भी चीज़ें हमने मिलाई थी उसमें सूक्ष्म तत्व भरे हुए होते हैं और अच्छे से फर्मेंट हो चुका है, तो किसी तरीके के आपके प्लांट को नुकसान तो पहुंचाने वाला नहीं है। और मैं इसी तरह अपने सारे वेजिटेबल के प्लांट पर इसके, इसको स्प्रे करूंगी, अपने फ्लावरिंग प्लांट्स पर स्प्रे करूंगी और रिजल्ट जितना बेहतरीन आएगा मैं आपके साथ ज़रूर शेयर करूंगी। तो वीडियो कैसा लगा है मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पर, तब तक के लिए नमस्ते।